नमस्कार जी, मैं संध्या। ये देखिए फ्रेंड्स, बारिश ने मेरे गार्डन का क्या हाल कर दिया। खूब ज़ोरों की रात में बारिश हुई और सुबह तक बारिश हुई है, बहुत तेज़ बारिश हुई है। तो जो seasonal plant थे उनका तो हालत ख़राब हो गया है, ये देखिए। और जो परमानेंट प्लांट थे उनके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद रही ये बारिश। तो गुलाब वगैरह के लिए तो चलिए ठीक है, लेकिन seasonal plant की तो हालत एकदम ख़राब हो गई। और अब इसके बाद ये उभरेंगे नहीं, क्योंकि अब इनका सीज़न तो जा ही रहा है और ये ख़राब से ही हो जाएंगे। कितने प्लांट तो गिर गए थे तो उनको मैंने सही किया। ये देखिए डहेलिया का प्लांट है, ये ये तो यहीं से मुड़ गया है, ये सब नीचे गिर गए थे। ये भी देखिए, ये इस तरीके से सब नीचे गिर गए थे। तो कितने को तो मैंने सही किया, कितने फिर ये लुढ़के लुढ़के से लग रहा है। इसके पेटल भीग गए हैं और ये भारी हो गया है। ये इसके पेटल जो हैं ये भीग गए हैं, तो ये भारी होने की वजह से ये जो है इस, इस तरीके से लुढ़क सा गया है। बाकी पिटूनिया देखिए, ये लथर पत्थर से हो गए, पानी में बिल्कुल भीग से गए हैं। अब ये ठीक नहीं होंगे, अब ये ख़राब से ही रहेंगे। बाकी ये देखिए डहलिया कितना खूबसूरत कलर निकल के आया है ये। और ये बिगोनिया देखिए, ये भी सब ऐसे भीगे भीगे से नहाई धोआई से बिल्कुल चमक चमक तो गए ही हैं। और बाकी इनका हालत ख़राब है, पिटूनिया ज़्यादा ख़राब हो गए हैं, ये पूरा ख़राब से हो गए हैं अब ये। ठीक है, जब तक चलेंगे चलेंगे, नहीं तो फिर इनको मैं हटा दूँगी। एक नया कलर ये निकल के आ रहा है इसमें डहेलिया में। बाकी इधर मैंने कि जो रिपोर्ट किए थे प्लांट, वो देखिए कितने अच्छे हो गए हैं। अब ये धूप निकलेंगे तो और ज़्यादा ख़राब हो जाएंगे, इनमें फंगस लग सकता है या गल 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 भी सकते हैं ये। ये देखिए, ये पानी कहीं ना कहीं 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 रुका हुआ भी है और छत भी पूरी गंदी हो रही है ये। तो इसकी मैं साफ़ सफाई करूँगी। अभी एक बार साफ़ सफाई की तो हवा की वजह से बहुत गंदा हो गया, फिर दोबारा साफ़ सफाई की तो फिर उसके बाद ये बरसात ने फिर ऐसा कर दिया, फिर इसकी साफ़ सफाई करनी पड़ेगी मुझे। ये देखिए पूरा गिर गया है ये प्लांट। एक तो फ्लावर इसमें इतने सारे हैं, ऊपर से पानी की वजह से ये भीग गया है और पूरा ये लुढ़क सा गया है ये। और बाकी ये मिट्टी बही तो नहीं है, लेकिन हाँ भीग गई है, ये बही नहीं है ये, लेकिन भीगी हुई है ये। और इधर मैंने लीफ पत्तियाँ, पत्तियों की खाद बनाने के लिए रखा था, ये भी भीग गया है। तो चलिए ये तो कोई बात नहीं, इसमें तो मॉइस्चर चाहिए ही चाहिए, लेकिन ये जो है मिट्टी भीग गई है काफ़ी। बाकी कुछ इधर प्लांट है, ये तो ठीक है, ये ऊपर शेड है, छज्जा है, तो इसकी वजह से इसमें पानी कम पड़ा है। और इधर मैंने सदाबहार की कुछ सीडलिंग की थी, तो ये देखिए निकल रहा है कैसे मिट्टी ऊपर कर दिया है इसने, ये ये मिट्टी ऊपर करके तब ये निकल रहा है। ये कितनी अच्छी जनरेशन हुई है इसकी।
मैं ये सोच रही हूँ कि पहले जो मैरीगोल्ड के प्लांट थे उनको तो पूरा मैं रिपोर्ट कर ही नहीं पाई, इनको मैं कहाँ का लगाऊँगी। जगह भी कम है और पॉट की भी वही कम, कमी। चलिए कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ तो लगाना ही पड़ेगा। बाकी पान के प्लांट की ग्रोथ कितनी अच्छी चल रही है, ये इस टाइम देखिए कितनी लंबी हो रही है ये ये। अच्छा, कुछ प्लांट को तो उनके ऊपर भी छोड़ देना चाहिए। अब जैसे ये पत्तियाँ जो है ये कर्ल हो रही हैं, ये कर्ल हो रही है, तो अब ये पत्तियाँ जब निकलेंगी, यहाँ यहाँ से पत्तियाँ जब आएंगी, ये आ रही हैं, तो ये पत्तियाँ फिर ठीक हो जाएंगी। ऐसी इधर भी हुआ था, इधर कुछ पत्तियाँ काफ़ी कर्ल सी हो गई थी, वो जब हटी हैं तब ये सब पत्तियाँ एकदम ठीक हो गई हैं। ये जो नई नई पत्तियाँ आई हैं एकदम ठीक आई हैं, ये नई नई ग्रोथ जो है ठीक हुई है। तो कुछ प्लांट को आप उसके ऊपर भी छोड़ देना चाहिए, एकदम से उसमें fertilizer वगैरह या कुछ ऐसे ट्रीटमेंट नहीं करना चाहिए, कुछ टाइम देना चाहिए प्लांट को। बाकी ये देखिए इसकी मैंने प्रूनिंग कर दी थी, ये भी क्रोटन का ही एक वैरायटी है, तो इसमें भी कितनी अच्छी अच्छी लीफ आ रही हैं। ये हार्ड ब्रोकन का प्लांट है, ये भी ठीक चल रहा है। इधर भी मैंने इसको रिपोर्ट कर दिया था, ये भी अच्छी अच्छी मतलब लीफ निकल नहीं रही है इसकी, बहुत अच्छी हो रही है ये। बाकी एक ही बारिश की वजह से इसकी भी रंग रंगत काफ़ी अच्छी निकल गई है, नहीं तो इससे पहले मरियल सा लग रहा था ये। अब इस समय देखने में कितना अच्छा लग रहा है ये, बिल्कुल फ्रेश फ्रेश सा इसकी पत्तियां लग रही हैं। बाकी ये देखिए हिबिस्कस, ये क्या था इसका, इसकी बात मैं आप लोगों से शेयर करूंगी कि ये शायद पर्पल हिबिस्कस है, नीचे ग्राउंड में लगा हुआ है जिठानी की तरफ। तो मैं वहाँ से मतलब कटिंग लेकर आई और उस कटिंग को मैंने लगा दिया कट करके, और ये वहीं छोटा सा एक तिनका टाइप में गिर गया था नीचे गमले के पास ही। तो फिर उसके बाद मैं इसको उसी मिट्टी में ही दबा के चली गई, मतलब चली आई, और मैंने कहा कि अगर हो जाएगा तो हो जाएगा, नहीं होगा तो कोई बात नहीं। और मुझे पता भी नहीं था कि ये पर्पल हिबिस्कस का ही जो मैंने कटिंग किया था उसमें उसकी स्टेम है। मैं, मैंने कहा अगर गल जाएगा तो गल जाएगा, ख़राब हो जाएगा, होना होगा तो हो जाएगा, मैं लगा देती हूँ, जैसे और प्लांट चल रहे हैं वैसे ये भी चलेगा। तो फिर उसके बाद मैं अपने मायके चली गई, आई तो देखी तो जो इसकी अच्छी अच्छी स्टेम थी जिसको मैंने बड़े प्यार से लगाया था वो तो सब सूख गई थी, क्योंकि पानी नहीं डल पाया होगा उसमें, तो वो सूख गई। और इसमें मैं आई तो मैंने मतलब कुछ दिन पानी वानी डाला, देखा कि ये इतनी अच्छी अच्छी लीफ निकाल रहा है कि मैं क्या बताऊँ, बहुत अच्छी लीफ। ये दूसरे गमले में ही मैंने लगा दिया था। फिर वहाँ से निकाल के इसको मैंने इस मिट्टी के पॉट में लगा दिया, ये खाली था इसमें लगा दिया। अब इसकी लीफ बड़ी बड़ी सी हो रही है, तो क्लियर हो रहा है कि अच्छा ये पर्पल हिबिस्कस का ही जो कटिंग मैंने किया था ये उसी की ही है। तो कितना अच्छा देखिए ये प्लांट हो गया है, बहुत अच्छा। तो अब मैं इसको मतलब इसका केयर अच्छे से करूँगी, क्योंकि मेरे पास पर्पल हिबिस्कस है नहीं। तो इसकी कुछ कटिंग मैंने और भी लगा रखी है जो कि मैं आप लोगों से शेयर करती हूँ। तो जो पर्पल हिबिस्कस की मैंने वो लगा रखी छोटी सी कटिंग, तो जो पहले इससे लगाई थी अच्छी अच्छी सी कटिंग वो तो ख़राब हो गई। फिर मैं कल परसों गई तो और लेकर आई, और लेकर आई, उनको मैं कट करके मैंने लगा दी। तो ये देखिए इसके पत्ते भी मैंने नहीं हटाए, अभी फ्रेश फ्रेश से ही हैं, ये देखिए, और अच्छे से हैं। उम्मीद करती हूँ कि ये चल पड़ेंगे।
तो ये मैंने लगा रखे हैं, पत्तों को देख के लग रहा है कि ये चल पड़ेंगे, ईजिली चल जाएँगे। बाकी इधर मैंने कुछ सीडलिंग की थी, ये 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 कुछ सीडलिंग की थी, रात भर इसमें खूब पानी पड़ा है, खूब पानी पड़ा है। मुझे तो लग रहा था ये ख़राब ना हो जाए, देखते हैं जर्मिनेट होता है या नहीं होता है। एक में तो मैंने बालसम लगाया था गुल मेहंदी, और एक में स्लोसिया लगाया था, और एक में पता नहीं मैंने क्या लगाया था, मुझे याद भी नहीं है। तो देखते हैं क्या जर्मिनेट, कितना जर्मिनेट होता है, कितना नहीं होता है, देखा जाएगा। अब उसके लिए क्या ही किया जाएगा, जो भी होगा देखते हैं। और कुछ ये कोलियस की मैंने कटिंग लगा रखी थी, तो ये तो फ़िलहाल ठीक है, ये तो अच्छा भला ठीक ठाक इसकी शकल सूरत तो ठीक लग रही है। और बाकी कुछ गमलों को मैंने इधर पॉट को अरेंज किया था, तो ये तो सारे प्लांट इसके सही हैं, ठीक चल रहे हैं ये। बाकी गुलेदाउदी में देखिए फिर से बर्ड आ रही हैं और ये कुछ ही दिन में खिल भी जाएंगी, तो कितना खूबसूरत लग रहा है ये, ये देखिए। और कोई ख़ास केयर नहीं, जैसे और प्लांट में मैंने गोबर की खाद डाली थी वैसे इसमें भी मैंने डाल दिया था। पानी जैसे और प्लांट को पड़ता है वैसे इसमें भी पड़ जाता है। तो ये देखिए कितनी अच्छी बर्ड प्यारी प्यारी सी और ढेरों आई हुई हैं। और ठीक उसी तरह ये देखिए हाइब्रिड जो ये प्लांट है गुलेदाउदी का, इसमें भी देखिए बर्ड कितनी बड़ी बड़ी मोटी मोटी आई हुई हैं, इधर भी आई हुई हैं ये। और इसको तो मैंने रिपोर्ट भी नहीं किया था, इसी में रहने दिया था। बस ये था कि जब ये स्पेंड हो गए थे इसके फ्लावर तो उसकी मतलब कटिंग वगैरह करके हटा दिया था मैंने। और जो मेन इसकी ब्रांच थी वो तो हट गई इसकी, मतलब वो तो सूख गई, ख़राब हो गई। जो इसके सकर्स निकल निकले हुए थे तो उनमें ही मैंने थोड़ा सा गोबर की खाद वगैरह डाल दिया था, तो ये उनके ही बर्ड है। ये देखिए फिर से खेल रहे हैं ये। बाकी छोटे छोटे पॉट में मैंने जो ग्रो किया था, मैंने इससे पहले आप लोगों से शेयर भी किया था किसी वीडियो में। तो ये देखिए अच्छे से चल रहे हैं ये प्लांट ये। और इधर एक कैक्टस मैंने लगा रखा है। बाकी इधर भी नई नई लीफ इसमें आने लग गई हैं। सर्दियाँ भर तो इसमें कुछ भी नहीं हुआ था, पत्तियाँ गिरा के चुपचाप सा पड़ा था, लेकिन अब ये गर्मी आते ही हल्का सा स्प्रिंग सीजन ये नई नई लीफ इसमें आने लग गई और ये भी प्लांट बड़ा हो गया। तो फ्रेंड्स barish ne तो कुछ इस तरीके से हाल कर दिया है गार्डन का, ख़राब कर दिया है। तो अब ये पानी जब तक सूखेगा नहीं तब तक तो इसमें झाड़ू लगाने में भी नहीं बनेगा, क्योंकि पत्तियां सब चिपक गई हैं नीचे। तो ये सूख जाएगा तभी इसके बाद मैं इसको साफ़ सुथरा करूँगी और इसको फिर सही करूँगी। जो प्लांट ख़राब हो गए उनको हटाऊँगी और जो गिर विर से गए हैं उनको थोड़ा सहारा वहारा दे के दोबारा से उनको ठीक करूँगी। तो उम्मीद करती हूँ कि आज की वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। पसंद आएगी तो लाइक शेयर कमेंट करिएगा। मेरे चैनल पर नए होंगे तो सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन को जरूर प्रेस करिएगा ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपके मोबाइल स्क्रीन पे आप लोगों को जल्द से जल्द मिल सके। तो इसी तरह अपने एनवायरनमेंट को क्लीन रखिए, ग्रीन बनाइए। मिलते हैं किसी नए वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।